ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे, घर में बरकत लाना चाहते हैं तो शनिवार के दिन यह नियम बना लें। बिना पूजा के, बिना पाठ, बिना मंत्र के अगर शनिवार के दिन आप यह नियम अपना लेते हैं तो आपके घर में बरकत आना शुरू हो जाएगी। आपके घर से आधे से अधिक समस्या खुद ब खुद दूर हो जाएगी। जो भी आपके घर परेशानी होती होगी, जो परेशानी आई होगी, चाहे वह किसी भी प्रकार की परेशानी हो, कोई भयंकर बीमारी हो या लड़ाई झगड़े हों या मुकदमे में फंसे हो या धन संबंधी समस्या हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, अगर यह नियम बना लेते हैं तो आपकी समस्या दूर हो जाती है। दोस्तों, एक बात आपको बताना चाहूँगा। कहा जाता है कि जिस व्यक्ति का शनि बलवान होता है वह राजा के समान सुख प्राप्त करता है, वह अपना जीवन राजा के समान व्यतीत करता है। और जिस व्यक्ति का शनि कमजोर होता है उसे एक न एक परेशानी लगी रहती है, चाहे वह धन संबंधी बीमारी, धन संबंधी समस्या हो, चाहे वह बीमारी की समस्या हो या किसी से लड़ाई झगड़े की समस्या हो, मुकदमे की समस्या हो, कोई ना कोई समस्या उसके पीछे लगी ही रहती है। तो दोस्तों, जब आप ज्योतिष के पास जाते हैं तो सबसे पहले आपका विचार किया जाता है कि आपके कुंडली में शनि किस दशा में है। अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है, कोर्ट कचहरी का झंझट है, तो आप शनि की स्थिति देखी जाती है। जिस व्यक्ति का, मैं फिर से बताना चाहूँगा, जिस व्यक्ति का शनि उच्च में होता है वह राज सुख प्राप्त करता है और वह व्यक्ति राजा के समान जीवन व्यतीत करता है। तो दोस्तों, शनि को बलवान करने के लिए हम कौन से उपाय करेंगे? सर्वप्रथम दोस्तों, शनिवार के दिन चने को सरसों के तेल में पका करके, यानी जिसे हम लोगों के यहाँ घुघनी भी कहते हैं आम भाषा में, तो इस प्रकार से आप चने को सरसों के तेल में पका लें। उसके बाद में आप जैसे घर से निकल रहे हैं या नहीं भी जाना जा रहे हैं तो जा कर के किसी चौराहे पर या किसी मंदिर में उसे दान कर दें। वहाँ बहुत लोग बैठे रहते हैं, बच्चे रहते हैं या बहुत से गरीब लोग वहाँ रहते हैं, तो उन लोगों को दान करने से आपका शनि ग्रह ठीक होगा, शनि ग्रह मजबूत होगा। आप चाहें तो जूते चप्पल का दान कर सकते हैं, आप चाहें तो चाय पत्ती का दान कर सकते हैं। मेरे कहने का अर्थ यह है कि काली चीज़ों का दान करना चाहिए।
अगर काली चीज़ों का शनिवार के दिन आप दान करते हैं तो आपका शनि मजबूत होता है और आपके जीवन में आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। अगर आप ऐसा पाँच सप्ताह करते हैं तो आपके जीवन में चमत्कार दिखने लगेगा। दोस्तों, आप इस उपाय को करके देखें। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, शनिवार के दिन आपको कबाड़े बेचना चाहिए या बाहर जो भी टूटी फूटी जो भी चीज़ें होती हैं उसे शनिवार के दिन आप बाहर कर देना चाहिए। टूटी फूटी चीज़ें घर में नहीं रखना चाहिए, इस चीज़ का विशेष ध्यान देना चाहिए। यह काम आपको शनिवार के दिन जरूर करना चाहिए। दूसरी चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, शनिवार के दिन अपने भोजन में से गाय को जरूर देना चाहिए। किसी मंदिर में या चौराहे पर दान करना चाहिए। अगर किसी गरीब को आप भोजन कराते हैं या उसे दान करते हैं तो इसका बहुत ही आपको उत्तम फल की प्राप्ति होती है और आपका शनि ग्रह मजबूत होता है। तो यह काम आप अवश्य करें। दूसरी चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, शनिवार के दिन शनिवार के दिन उड़द की दाल की खिचड़ी का जरूर सेवन करना चाहिए। अपने घर पर थोड़ा ही बनावें, लेकिन अपने और अपने पूरे परिवार में शाम के समय शनिवार के दिन जरूर खिचड़ी बना करके उड़द की दाल की खिचड़ी जरूर खानी चाहिए। शनिवार को रात में, शनिवार के दिन आप रात्रि में जब भोजन करते हैं, भोजन करने के बाद में कुत्ते को रोटी जरूर खिलाना चाहिए। उसमें अगर सरसों का तेल लगा करके कुत्ते को रोटी खिलाते हैं, इससे आपका शनि ग्रह मजबूत होता है, शनि ग्रह बलवान होता है। तो दोस्तों, इस उपाय को जरूर करें। एक चीज़ और बताना चाहूँगा दोस्तों, नौकरी के लिए अगर आप परेशान हैं, बहुत ज़्यादा परेशान हैं, आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, तो नौकरी के लिए शनिवार के दिन, नौकरी के लिए आप शनिवार के दिन देखा जाता है कि प्रति शनिवार आप एक स्टील का बर्तन ले लें, यानी कटोरी ले लें और उसमें सरसों का तेल भर लें। भरने के बाद दोस्तों अपना चेहरा उसमें देखें और उस सरसों के तेल को दान कर दें। अगर यह कार्य आप पीपल वृक्ष के नीचे करते हैं, आप तेल लेकर के कटोरी लेकर के जाएं और पीपल वृक्ष के नीचे खड़ा होकर के उसमें अपना चेहरा देख करके और उसको दान करते हैं या पीपल वृक्ष के नीचे रख देते हैं। अगर दान कोई नहीं है, दान नहीं कर पाते हैं, तो उसे पीपल वृक्ष के नीचे रख करके आप चले आएं। अगर इस उपाय को आप करते हैं तो आपको उत्तम फल की प्राप्ति होती है और आपको नौकरी में आने वाली परेशानियां दूर हो जाती हैं।
जितना भी आपके साथ दुर्भाग्य होता है वह दूर होता है। अगर आपकी कोई भी मनोकामना होगी वह पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है, इसे आप जरूर करके देखें। शनिवार के दिन भूजे हुए चने का सेवन जरूर करना चाहिए। भूजे हुए चने का सेवन करने से शत्रु विरोधी का भय समाप्त होता है। जो भी आपके शत्रु होंगे, विरोधी होंगे, जो भी आपके जीवन में इंटरफेयर करते होंगे, वह आपसे पीछे हट जाएंगे, आपसे दूर हो जाएंगे। तो दोस्तों, शनिवार के दिन आप एक नियम बना लें कि थोड़ा ही भूजा भूजे हुए चने का सेवन जरूर करेंगे। शनिवार के दिन आप चाहें तो उस दिन कंबल का दान कर सकते हैं। मेरे कहने का अर्थ है काली चीज़ों का दान करना चाहिए, लेकिन काली चीज़ों को शनिवार के दिन खरीदना नहीं चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। शनिवार के दिन आपको अपने झाड़ू को जरूर बदलना चाहिए। मेरे कहने का अर्थ ये नहीं है कि आप इस शनिवार को झाड़ू ले आए तो अगली शनिवार को उसे हटा दें और दूसरी झाड़ू ले आएं, लेकिन जब भी आप झाड़ू अपना खरीदें यानी बदलें तो शनिवार के दिन ही आप झाड़ू बदलना चाहिए। इस चीज़ का विशेष ध्यान दें। तो दोस्तों, यह थी कुछ विशेष जानकारी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर करें।